आर्टिकल 370 के मुद्दे पार अब जिन्ना की भी एंट्री हो गई है कभी कॉंग्रेस के साथ रहे उसके पुराने साथ ही और कल की धाम की पीठा दिश्वर प्रमोध कृष्णब ने जिन्ना का नाम लेकर कॉंग्रेस को घेरिने की कोशिच की प्रमोध कृष्णब ने कहा कि अनुछे 370 अब दफ्ण हो चुका है अब इसे कोई वापस नहीं ला सकता और जो लोग ऐसा कर रहे हैं वो अलगावाद को बढ़ावा दे रहे हैं धारत में कुछ राजिनेति की पाइटियां ऐसी हैं उनके नेता ऐसे हैं जिनके अंदर जिन्ना की आत्मा गुझ जाती है वो देश को तोड़ने की बात करते हैं दरसल 5 अगस्त 2019 को जब मोधी सरकार ने जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 और 35 ए को खत्म किया था उस वक्त सभी विपक्षी दलों ने इसका कड़ा विरोध किया था कश्मीर में विधान सबाच चुनाव के दौरान कॉंग्रिस और नैशनलल कांफरेंस दे गड़ बंधर करके चुनाव लड़ा जिसे लेकर बीजेपी ने कॉंग्रिस को अपना रुख सपश्र करने को कहा था अब प्रमोद कृश्णम ने भी कौंग्रिस को 370 पर अपना रुख साफ करने को कहा है राहूल गांदी जीसे अग्रे करना चाहता हूं कि वो अपना रुख साफ करे है सारा देश जानना चाहता है कि राहुल गांदी कश्मीर में 370 दुबारा लगाना चाहते हैं या नहीं लगाना चाहते हैं जम्मो कश्मीर में कॉंवेस 370 के ऐसे चक्रवियू में फस गई है कि वो ना तो इसका समर्थन कर पा रही है और ना ही खुल कर इसका विरोध